जै हैं दोस्तों, Welcome to GKE Classes आज की इस वीडियो में हम लोग लिमिट निकालने का एक बहुत ही शांदार ट्रिक्स दीखने चलने हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? जिसको हम लोग मंक्री ट्रिक बोलते हैं इन सब चीजीए पर हम लोग देटेल में बात करेंगे ठीक है? तो सबसे पहले आपको जानना यह जरूरी है कि मंक्री ट्रिक हम लोग यूज कहां पर करते हैं? तो यह जानने के लिए आपको दो चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ेंगी, अगर आपको यह दो चीज़ें ध्यान में हैं, तो आप वहाँ पर बिना कुछ सोचे, बिन्दास मंकित्रिक का इस्तवाल कर सकते हैं, ठीक है, पहली चीक क्या है, पहला कंडिशन यह है, कि अगर limit हो, x tends to कुछ भी है न, 0, infinite, 1, 2, 3, कुछ भी हो, अगर यहाँ पर variable है, और power में भी variable है, मतलब यहाँ पर 84 का कोई term है, और power में भी 84 का कोई term है, तो वहाँ पर आप बिना कुछ सोचे, बेधरक मंकित्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, अब अगर यहाँ limit x का है, तो यहाँ term x का होगा, power में भी x का term आएगा, अगर limit n का है, तो यहाँ n का term होगा, power में भी n का, मतलब यह है कि function आपका जिस term में होगा, उसी का power अगर है, तो आप वहाँ पर मंकित्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, यह पहला condition है, दूसरा condition यह है, कि कोई भी question दिया हो, माल लो कि यह आपने उस question में direct limit apply कर दिया, यहाँ पर मालो limit a दिया है, तो हमने जो भी term x का है, वहाँ पर हमने aa रख दिया, ऐसा करने के बाद, अगर one to the power infinite का form बनता है, अगर यह वाला form बनता है, तो यहाँ पर भी आप बिना कुछ सोचे समझे, monkey trick का इस्तेमाल करेंगे, आई बात हमने समझ लिया, कहां पर इस्तेमाल होता है, अब काम कैसे करता है, यह देखो, देखो भाई, मालो यह पेड़, और पेड़ के उपर कौन बैठा, बंदर बैठा, है ना, पेड़ के उपर कौन बैठा है, बंदर बैठा है, मतलब यह variable जो है, आपका यह पेड़ है, औ अगर पेड़ के उपर बंदर बैठा है, तो मैं क्या करूँगा, अगर मैं इसको पत्थर से मारूँगा, तो यह क्या करेगा, यह भी कुछ तोड़ के मुझे मारेगा, ऐसा तो हैने नीचे आ जाएगा, मुझे क्या करना है, मुझे इस बंदर को नीचे गिराना है, तो ब बंदर पहले पेर भी बैठा था अब क्या हुआ नीचे आ गया और आपने इस पेर को काट दिया है तो यह नीचे वाला जो हिस्सा है यह जो नीचे वाला हिस्सा है यह इस पूरे हिस्से में से आपने हटा दिया आपने क्या किया इस पूरे पेर के हिस्से में से यह वाला हिस पावर में बैठा है या किया करेगा multiply करेगा यह पूरी कहानी आपको सवज में आ गई होगी पेर को काटेंगे बंदर नीचे गिरेगा पेर में से एक को घटा दोगे बंदर नीचे आके गुड़ा कर देगा ठीक है अब यह जो पूरी चीज आई है यह पूरी चीज ए यह वन क्या है यह वन यही पेर का नीचला वाला हिस्सा है जो हमने काट दिया हमने हटा दिया जो हम हटा देंगे तो बंदर नीचे गिर जाएगा अब यह तो हमने समझ लिया कि भाई बंदर बैठा था बंदर को नीचे गिरा दिया यह सब शीजे कर ली अब हम लोग शाल पहले से लिख रखे हैं, तो आओ one by one करके शाल्ब करते हैं, पहले example की बात करता हूं, अब यहां पर मैं पहले आप उस चेक करके दिखा देता हूं, कि भाई, variable के power में variable तो है, देखो, यहां x का term है, power में x का term है, तो variable power variable है, तो यहां पर आप लगा सकते हो, दूसरा condition जो मै x कामन कर लो, है ना, तो आएगा क्या, one minus one by x, ठीक बात है, और यहां पर whole to the power क्या है, x है, x से x कैंसल हो गया, limit क्या है, infinite का, जैसे limit लगाओ गए, five by infinite, यह zero हो गया, one by infinite, यह zero हो गया, तो यह पूरा खतम, कि वो ऊपर one बचा, नीचे one बचा, तो one ही बचेगा, और ऊपर x है, limit लगाओगे, तो one to the power infinite, यानी, यह वाला firm बन रहा है, ठीक है, तो आप चाहो, तो आप question में limit apply करके भी देख सकते हो, कि one to the power infinite का firm बन रहा है कि ने, अगर बन रहा है, तो आप monkey trick का इस्तिमाल करोगे, ठीक है, और इस question को solve करते है, क्या करना है आपको, यह आपका प infinite, और यह पूरा term e के power में चला जाएगा, यही तो हो रहा है, ठीक है, अब क्या करोगे, अब इसको solve करो, इसको solve करो, limit x tends to infinite, x plus 5, minus, multiply करोगे, तो यह हो जाएगा, divided by x minus 1, into क्या हो गया, x हो गया, यह पूरी कहानी x e के power में चल लगे, ठीक है, x से x cancel हो गया, 5 plus 1, 6 हो अब यह कुछ नहीं करना, नीचे से x को common करो, जैसे आप नीचे से x को common करोगे, तो यह हो जाएगा, 1 minus 1 by x, इस लिए x से x cancel हो गया, जैसे आप limit apply करोगे, 1 by x, मतलब 1 by infinite, यह 0 हो गया, नीचे के और 1 बचे का उपर 6 है, answer आ चुका है e to the power 6, ठीक है, तो इस तरह से monkey trick हम ल हो जाएगा, यहाँ infinite रखोगे तो infinite आगया, यहाँ infinite का वंदा है, इसका मतलब आप यहाँ पर monkey trick का इस्तेमाल कर सकते हैं, चलो लगा देते हैं, सबसे पहले बात e to the power, जो भी चीजे अब आएँगे, वो e to the power आएँगे, x tends to infinite, यह आपका पेड़ है, पेड़े में से कर देना है, मैनस कर दो, यह बंदर जो पेड़ पे बैठा था अब नीचे आजाएगा, यहाँ multiply कर देगा, 1-7 cancel हो गया, e to the power limit, x tends to infinite, c plus dx, divided by a plus bx, अच्छा, ऐसे question में, जब दोनों का power, उपर और नीचे, दोनों का power, एक जैसा हम मतलब, उपर x का power 1 है, नीचे भी x का power 1 है, तो highest power का जो coefficient होता, वही आपका result होता है, तो इसको आप चाहो तो x कामन करके solve कर सकते हो, otherwise आप direct बोल लोगे, कि उपर हो जाएगा, d, नीचे हो जाएगा, b, यह आपका आगया answer, आप चाहो तो यहाँ से x उपर से कामन करो, जो उपर से x कामन करोगे, तो यह हो बी, तो e power dyb बचेगा, ठीक है, तो इस तरह से आप चाहो तो कर सकते हो, आई बास वाज में, चलो, तीसरे example की बात करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, x tends to 0 है, जैसे limit apply करोगे, यह 0, यह 0, क्यो लोन बचेगा, और उपर 1 by 0 infinite हो गया, यहाँ भी 1 to the power infinite का form बन रहा है मतला हम लोग monkey trick का इस्तेमाल कर सकते हैं, चलो कर देते हैं, जैसे आप करोगे, टूटल बातें जो होंगी, वो e के power में होंगी, इस में से 1 को minus करना है, तो आपने x square plus 2x plus 1 में से 1 minus कर दिया, और यह जो बंदर power में बैठा था, यह क्या करेगा, यह आप नीचे आ जाएगा पावर में था बुना करेगा, ठीक है, इस 1 से यह 1 cancel हो गया, उपर देखो x common है, तो x को कामन करोगे, x plus 2 होगा, divided by नीचे x है, x से x cancel होगे, यह पूरी बात e के power में चल रही है, ध्यान रखना इस बात का, उपर x plus 2 बचा है केवल, जैसे limit apply करोगे, यह 0 होगा, केवल 2 यहाँ पर e रखोगे, a minus a is 0 होगया, केवल 1 बचेगा, और यहाँ पर e रखोगे, a minus a is 0, 1 upon 0 मतला infinite, यहाँ भी 1 to the power infinite का फार्म बन रहा है, ठीक है, तो लगा दो भी है, monkey trick लगा दो, limit x tends to a, ठीक है, न, क्या करेंगे, यह पेड़ है, पेड़ में से 1 को minus कर देना है, minus कर और यह बंदर बैठा था, यह उपर बैठा था, आप गुणा करेगा, ठीक है, नीचे गिर पड़ा, हो गया, one से one cancel हो गया, और कमाल हो गया, x minus a, यहाँ भी x minus a, भी cut गया, पूरी कहानी खतम, e के power कोन आएगा, one आएगा, मतलब आपका answer e आ चुका है, ठीक है, तो इस त भड़क monkey trick का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, यह वीडियो को ऐसा लागा, कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक किजिए, पने दोस्तों में share कीजिए, और ऐसे ही सांदार, जानदार, जबर्दस trick सीखने के लिए, चैनल को सस्क्राइब कीजिए, वेल आइकन झाल झाल